ओके, हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Sarkari Exam Wala में। इस क्लास में हम लोग का जो सामान्य हिंदी का हमारा क्लास चल रहा था एक एमसीक्यू रूप में, उसी क्लास को हम आगे बढ़ा रहे हैं। और इस क्लास में हम लोग 2021 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है, चाहे वो समीक्षा अधिकारी हो या फिर आपका यूपीएसआई का एग्जाम हो, पुलिस का एग्जाम हो, लेखपाल का एग्जाम हो या फिर किसी अन्य स्टेट का एग्जाम जहां पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सामान्य हिंदी से रिलेटेड। इसमें पूरे हिंदी का एमसीक्यू हमारा चल रहा है। अब तक हमने सात पार्ट करा दिए हैं, ये पार्ट नंबर एट है। आप हमारे चैनल पर विजिट कर जाइएगा, Sarkari Exam Wala सर्च करिएगा, पूरा नाम याद रखिएगा Sarkari Exam Wala, ठीक है। तो ये चीज़ आप डालिएगा, telegram ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, वहां पर आपको क्लासेस से रिलेटेड पीडीएफ इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो लोग भी इस चैनल पर नए हैं, आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑन कर लें और उसमें आप ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि क्लासेस की सूचना आपको सभी मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बच्चे की सराहना होती है, इसमें विशेष क्या है? क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पर है, आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर आपको प्रश्न का उत्तर नहीं पता है तो हम आपको एक्सप्लेनेशन के साथ सारे क्वेश्चंस के उत्तर बताते रहेंगे। तो अगर इस प्रश्न के उत्तर की बात करें हम, तो देखिए क्या लिखा हुआ है, प्रतिभाशाली बच्चे की सराहना होती है, इसमें विशेष पूछा जा रहा है। तो अगर हम यहां पर उत्तर की बात करें तो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, बच्चे। बच्चे यहां पर क्या है, बच्चे आपके यहां पर विशेष हो जाएंगे। देखिए विशेष होता क्या है, जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता प्रकट की जाती है उसे क्या बोला जाता है, विशेष्य। तो यहां पर किसकी विशेषता की बात हो रही है, बच्चों की विशेषता की बात हो रही है। बच्चे कैसे हैं, प्रतिभाशाली बच्चे हैं, इसलिए यहां पर ऑप्शन नंबर आपका टू सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुरे और कुटिल लोग अनुचित और असंयमित व्यवहार करते हैं। उपयुक्त वाक्य में कितने विशेषण विशेष्य हैं? आपको बताना है कि कितने विशेषण हैं और कितने विशेष्य हैं, उनकी संख्या कितनी है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे। देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इससे पहले हमारे चैनल पर हिंदी के पूरे क्लासेस अपलोड किए गए हैं, पूरा अच्छे से पढ़ाया गया है, विशेषण विशेष पूरी हिंदी के टॉपिक जितने भी हैं, तो आप जाकर उनको देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए यहां पर उत्तर की बात करें तो ऑप्शन नंबर आपका चौथा वाला सही हो जाएगा। देखिए यहां पर चार विशेषण हैं और दो विशेष्य हैं। मैं आपको बताता हूं कैसे, ध्यान से देखिएगा। यहां पर बुरे, कुटिल, अनुचित और असंयमित, ये क्या है, ये चारों के चारों विशेषण हैं। क्या है साथियों, ये चारों के चारों विशेषण हैं। अब बात करते हैं दो विशेष्य हैं, हमने कहा ना यहां पर उत्तर में दो विशेष्य हैं, तो वो भी जान लीजिए। दो विशेष्य कौन कौन से हैं, लोग और व्यवहार। ये दो क्या हैं, दो विशेष्य हैं। तो आपको विशेषण और विशेष्य की यहां पर मैंने पहचान भी करवा दी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, यह गाय कम दूध देती है, इस वाक्य में कम विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है, बताइए।
हर प्रकार के क्वेश्चंस कराएंगे ताकि एग्जाम में कोई भी ऐसा क्वेश्चन ना हो जिसे देख के आपको डरना पड़े, ठीक है। सारे क्वेश्चंस इतने बेहतर तरीके से कराएंगे प्रैक्टिस कि आपको कहीं भी दिक्कत नहीं होगा। बस आप लगातार मेहनत करते रहिएगा पढ़ाई के क्रम में, ठीक है। चलिए, इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर दूसरा, दूध की। अब देखिए क्वेश्चन क्या है, कह रहे हैं इस वाक्य में कम विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है। यहां पर जो कम दूध देती है ये कौन देता है, तो ये गाय देती है, ठीक है। लेकिन क्या है वो दूध, क्या कैसी है दूध, मात्रा में कम है। अब देखिए यहां पर जो कम दूध देती है, अगर बोला जाता है कम दूध किसकी विशेषता बताए तो आप गाय कह सकते थे, लेकिन यहां पर कम की बात करें, अगर केवल एक वर्ड की बात करें तो कम, तो कम क्या चीज है इसमें, गाय कम नहीं है, यहां पर दूध कम है। तो दूध जो है आपका वो मात्रा में कम है। मान लीजिए पहले पांच लीटर दे रही थी गाय, अब वो दो लीटर दूध दे रही है। इसका मतलब क्या हुआ, दूध की मात्रा में कमी आ गई। तो कमी किसकी मात्रा में आ रही है, दूध की। इसका मतलब है कि यहां पर दूध की विशेषता बता रहा है। कम विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है, दूध की विशेषता बता रहा है। तो बहुत ही आसानी तरीके से आप इस प्रश्न को हल कर पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्यवादी व्यक्ति पूज्य होते हैं, इसमें प्रयुक्त विशेषण कौन सा है? सत्यवादी व्यक्ति पूज्य होते हैं, इसमें प्रयुक्त विशेषण विशेषण आपको बताना है। ऑप्शन है आपके सामने चार, गुणवाचक विशेषण, सर्वनामिक विशेषण, परि-, परिणाम बोधक विशेषण और संख्यावाचक विशेषण। तो यहां पर जो करेक्ट उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर एक, गुणवाचक विशेषण, ठीक है। सत्यवादी व्यक्ति पूज्य होते हैं, यहां पर कौन सा हो जाएगा, गुणवाचक। देखिए गुणवाचक क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि यहां पर गुणों का मतलब होता है, परिभाषा के रूप में बात करें तो किसी व्यक्ति वस्तु के रूप में रंग, आकार, स्वभाव, अवस्था, दशा, स्थिति, इनका अगर वर्णन करना हो तो अगर आप देखें सत्यवादी व्यक्ति, व्यक्ति कैसा है, सत्यवादी, यहां पर क्या बताई जा रही है, उसकी गुण बताई जा रही है, प्रॉपर्टीज है, ठीक है, क्या है, गुण है। तो ये आपका हो जाएगा गुणवाचक विशेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन शब्द विशेषण नहीं है? निम्नलिखित में कौन शब्द जो है वो विशेषण नहीं है? चार ऑप्शन है आपके सामने, पहचान के बताना है कि कौन सा शब्द जो है वो विशेषण नहीं है। इस प्रश्न में अगर सही उत्तर की बात करें साथियों तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर तीसरा। तीसरा क्या है, उड़ना। उड़ना क्या है, उड़ना विशेषण नहीं है। उड़ना है क्या, आपको क्रिया में पढ़ाया गया है सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया, तो ये है आपका सकर्मक क्रिया, ठीक है। मैं अच्छे से ये सारी चीजें समझाया हूं, सकर्मक क्रिया है। चलिए, चौरस क्या है, अब आपके मन में कुछ क्वेश्चन उठ सकता है, तो चौरस क्या है, ये विशेषण है, लेकिन ये गुणवाचक विशेषण है। अगर तनिक की बात करें और कौन सा की बात करें तो तनिक क्या है? तनिक आपका अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। जैसे कह दिया जाए तनिक खाना दीजिए, तनिक सा रोटी दीजिए, तो आपको बताया नहीं गया कि एक रोटी, दो रोटी, तीन रोटी, ठीक है। तनिक मतलब वो अनिश्चित है, लेकिन वो परिमाण है, वो बता रहा है क्वांटिटी, लेकिन कितना एग्जैक्टली वो नहीं बता रहा है, इसलिए क्या है? अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। और कौन सा, जाहिर सी बात है आपने बचपन से ही सुना होगा कि क्या, क्यों, कौन, ये जब वर्ड आ जाते हैं तो वो हमेशा प्रश्नवाचक हो जाते हैं। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? प्रश्नवाचक सार्वनामिक विशेषण। सर्वनाम आपने पढ़ा होगा, तो जहां पर भी ये वर्ड होते हैं वो सर्वनाम भी होते हैं, और चूंकि कौन सा है तो इसका मतलब है प्रश्नवाचक सार्वनामिक विशेषण। ये सारी चीजें हमने अच्छे से पढ़ाया है, आप वीडियोस को जरूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से जो शब्द विशेषण नहीं है उसका उल्लेख करिए। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा शब्द जो है वो विशेषण नहीं है। चलिए तो यहां पर उत्तर की बात करें तो उत्तर कौन सा हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा आपका चौथा, स्वयं। स्वयं क्या है? स्वयं एक निजवाचक सर्वनाम है। क्या है? निजवाचक सर्वनाम, ठीक है। क्या है? निजवाचक सर्वनाम है। तो यहां पर आपको उत्तर पता चल गया। चलिए मैं बता भी देता हूं और सारी चीजें जो आपके लिए जरूरी हो सकती हैं, जैसे गेहुआ, ठीक है। गेहुआ, गेहुआ क्या होता है? गेहुआ कहते हैं रंग रूप को, कि एक व्यक्ति कैसा है, वो गेहुआ कलर का है। दरिद्र, दरिद्रता क्या बताती है? ये अवस्था बताती है, दशा बताती है कि आदमी गरीब हो चुका है, बहुत ज्यादा गरीब, गरीब से भी नीचे क्रम में जब चला जाता है तो उसे बोलते हैं दरिद्र, ठीक है। और भारतीय, जो कि आपको पता है कि भारतीय मतलब स्थान की बात की जा रही है, एक देश काल की बात की जा रही है, ठीक है। जैसे आप भारतीय हैं तो आप इसका मतलब क्या है, आप एक देश से संबंध रखते हैं, एक स्थान से संबंध रखते हैं। तो ये क्या हो गए, ये तीन जो हो गए आपके, पहला, दूसरा और ये लास्ट में तीसरा वाला जो है, ये आपके गुणवाचक हो गए, क्योंकि यहां पर क्या हो रही है, यहां पर प्रॉपर्टीज बताई जा रही है। अगर भारतीय हैं तो आपकी गुण है ना, आप भारतीय हैं, ठीक है। इसी तरीके से ये तीनों क्या है, गुणवाचक क्या है, गुणवाचक विशेषण है। लेकिन अगर हम बात करें स्वयं की, तो स्वयं क्या है, निजवाचक सर्वनाम है। तो ये अंतर आपको पता होना चाहिए। एग्जाम में क्वेश्चंस बहुत टफ नहीं होते, बस प्रैक्टिस अगर आपका नहीं होगा तो क्वेश्चंस आपके लिए टफ होंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? आपको बताना है कौन सा शब्द जो है वो विशेषण नहीं है। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, पुष्प। पुष्प जो है ये संज्ञा है। क्या है? संज्ञा है, याद रखिएगा ये संज्ञा है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, ये सब चीज पढ़ाया गया है। लेकिन बाकी अन्य की बात करें तो वो विशेषण है, जैसे बेईमान, तीखा और चिकना, ये क्या है? ये आपके गुणवाचक विशेषण है, ठीक है। गुणवाचक क्या है? विशेषण है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, निम्नलिखित वाक्य में विशेष्य आपको पहचानना है। एक आपके सामने स्क्रीन पर एक वाक्य दिया गया है, वाक्य क्या है? मेरी कक्षा में बीस छात्र हैं। इसमें आपको विशेष्य पहचानना है। बताइए इसमें से कौन सा विशेष्य है?
चलिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि छात्र। छात्र क्या है? छात्र विशेष्य है। मैं यहां पर लिख देता हूं ताकि अगर आप स्क्रीनशॉट भी ले रहे हो तो आपके सामने हो। तो ये छात्र क्या हो गया? ये छात्र हो गया विशेष्य। देखिए बीस शब्द जो है वो छात्र की विशेषता बता रहा है, ठीक है। क्या कर रहा है? छात्र के बारे में कुछ विशेषता बता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्य में विशेष्य पद हैं। हर प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे, बस आप लगातार बने रहिए क्योंकि अभी आपने नौ ही क्वेश्चन देखा है, इसके बाद बहुत सारे क्वेश्चंस है, हर प्रकार के क्वेश्चंस आपके सामने आते रहेंगे। यहां पर भी बताइए विशेष्य पद कौन सा है। पद मतलब एक शब्द बताना है आपको कौन सा है। इसका उत्तर है घोड़ा। घोड़ा क्या है? विशेष है। देखिए क्या लिखा हुआ, काला घोड़ा दौड़ रहा है। तो घोड़ा कौन सा कलर का है या कैसा घोड़ा है? वो काला है, ठीक है। तो काला क्या हो गया? विशेषण। और विशेष क्या हो गया? घोड़ा। तो घोड़ा कैसा है? काला, ठीक है। ये चीज आपको समझ में आ गया। तो मैं लिख देता हूं घोड़ा क्या हो गया यहां पर? विशेष्य। और काला क्या हो गया? विशेषण, ठीक है। काला क्या हो गया? विशेषण। ये चीज आपको यहां पर ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रांजल घोर परिश्रमी बालक है। इस वाक्य में जो घोर शब्द है ये क्या है? ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, विशेषण है, विशेष्य है, विशेषण है, प्रविशेषण है या सार्वनामिक विशेषण है। आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका उत्तर ऑप्शन नंबर तीसरा प्रविशेषण, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैंने अभी नहीं कराया तो ये क्वेश्चन मैंने इससे भी करा दिया। प्रविशेषण, प्रविशेषण की परिभाषा में मैं आपको बता दूंगा। प्रविशेषण होता क्या है, पहले परिभाषा जान लीजिए। इस प्रकार के विशेषण यानी ऐसे विशेषण शब्द जो विशेषणों की विशेषता बताएं, विशेषण की भी विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहा, क्या कहा जाता है? प्रविशेषण। समझ गए? विशेषण तो अपने आप में ही विशेषता बताता है, लेकिन विशेषण की भी विशेषता बताए उसे क्या बोलेंगे? प्रविशेषण। अब ध्यान से देखिएगा, प्रांजल घोर परिश्रमी बालक है। ये जो प्रांजल बालक है ये कैसा है? परिश्रमी है। परिश्रमी का मतलब क्या हो गया? उसकी विशेषता बता रहा है, ठीक है, यानी विशेषण हो गया। लेकिन कह रहा है कि ये सिर्फ परिश्रमी नहीं है, घोर परिश्रमी, यानी बहुत ज्यादा परिश्रमी है, हार्ड वर्क करने वाला स्टूडेंट है, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया? घोर शब्द कैसा हो गया? प्रविशेषण, ठीक है। अगला शब्द है आग का तत्सम शब्द बताइए। आपने तत्सम, तद्भव, ठीक है, अर्ध तत्सम, देशज, विदेशज शब्द पढ़े होंगे, तो यहां पर बताइए आग का तत्सम शब्द क्या होगा।
इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर दूसरा, अग्नि। आग का तत्सम क्या होगा? आग का तत्सम होगा अग्नि। आग कैसा शब्द है? आग जो है आपका ये तद्भव शब्द है, ठीक है, हिंदी का शब्द हो गया, लेकिन इसका तत्सम क्या हो जाएगा? अग्नि हो जाएगा। देखिए तत्सम होता क्या है, कैसे लिखते हैं तत्सम? इस तरीके से। अगर इसको आप अलग अलग लिखना चाहें तो ये कैसे वर्ड बनता है? तत् प्लस सम, ठीक है। अब यहां पर सम मतलब होता है समान, सम मतलब क्या होता है? समान, और तत् मतलब उसके, यानी उसके समान। तो उसके समान का मतलब यहां पर हुआ कि उसी तरीके से शब्द हो, ठीक है। और ये जो शब्द होते हैं तत्सम, ये हिंदी में बहुत से शब्द जो है संस्कृत से सीधे आ जाते हैं, वही शब्द होते हैं जो मूल रूप से संस्कृत में ही होते हैं, लेकिन वो हिंदी में यूज किए जाते हैं, वही आपके तत्सम शब्द होते हैं। और जनरली आप देखेंगे आपको थोड़ा सा भाव तत्सम वाले शब्द में आपको संस्कृत वाला भाव थोड़ा सा देखने को मिल ही जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में अर्ध तत्सम शब्द कौन सा है? देखिए वही अग्नि ही शब्द है, लेकिन आपको यहां पर बताना है अर्ध तत्सम शब्द कौन सा है। क्वेश्चन थोड़ा सा परिवर्तित किया है, उत्तर भी आपका अलग है। अब बताइए यहां पर, इसका उत्तर है दूसरा, अगिन। देखिए अर्ध तत्सम क्या होते हैं? जो तत्सम भी होते हैं और तद्भव भी होते हैं, दोनों का मिश्रण होता है। अगर आप अग्नि लिखेंगे, ठीक है, अग्नि, तो ये आपका तत्सम शब्द हो जाएगा, ठीक है, और आग, ठीक है, तद्भव शब्द। तो इन दोनों के बीच में कौन सा आ रहा है? इन दोनों के बीच में है अगिन, यानी कि थोड़ा सा आपको संस्कृत वाला भी भाव मिल रहा है, थोड़ा सा पूर्ण हिंदी वाला भाव मिल रहा है, इसलिए क्या हो जाएगा आपका ये अर्ध तत्सम। ये जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं तरीके से कि थोड़ा सा संस्कृत थोड़ा सा हिंदी का भाव, ये सिर्फ समझाने के लिए है, परिभाषा के रूप में नहीं है। ये सिर्फ एक ट्रिक है जिसके माध्यम से आप परीक्षा में अगर आपको क्वेश्चन एग्जैक्टली नहीं पता है तो आप इस तरीके का इस्तेमाल करके थोड़ा सा समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, पियासा का तत्सम रूप क्या है? बताइए पियासा का तत्सम रूप क्या है? इसका उत्तर है पिपासा। पिपासा जो है ये तत्सम रूप है, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। और पियासा क्या हो गया? ये आपका तद्भव शब्द हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द तत्सम नहीं है? चार ऑप्शन है, इसमें से एक को पहचानना है कि कौन सा तत्सम नहीं है। बताइए आप लोग जल्दी से। ओके, इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, आंख। आंख जो है ये आपका तत्सम शब्द नहीं है, ये तद्भव शब्द है। और आंख का जो तत्सम होता है वो होता है अच्छी। अच्छी क्या होता है आपका? आंख। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में देशज शब्द कौन सा है? आपको बताना है निम्नलिखित में देशज शब्द कौन सा है।
इसका उत्तर है तेंदुआ। तेंदुआ क्या है? तीसरा वाला ऑप्शन, ये आपका देशज शब्द है, ठीक है। अभी आगे परिभाषा आएगा, इसलिए परिभाषा अभी मैं आपको नहीं बता रहा हूं। देशज शब्द या इसको देसी शब्द भी बोलते हैं एक तरह से, ठीक है, देसी शब्द भी बोलते हैं। जैसे लोटा हो जाता है, ठीक है, लोटा शब्द हो गया, या फिर पगड़ी हो गया, ठीक है, पगड़ी, ये वर्ड क्या है आपके देसी शब्द हैं, यानी देशज शब्द हैं। चलिए मैं अगले क्वेश्चन में आपको परिभाषा भी बता दे रहा हूं। अगला क्वेश्चन क्या है? वे शब्द जिनकी व्युत्पत्ति का स्रोत ज्ञात नहीं हो पाता वे क्या कहलाते हैं? तो जैसा कि हो जाते हैं वो आपके देशज शब्द हो जाते हैं, ठीक है। तो परिभाषा तो पता ही चल गया, और एग्जाम्पल भी इससे पहले वाला क्वेश्चन है, जैसे लोटा, पगड़ी, तेंदुआ। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नांकित में तद्भव शब्द कौन सा है? आपको इसमें तद्भव शब्द पहचानना है। सभी प्रकार के क्वेश्चन हम करेंगे। इसका उत्तर है पंख। पंख क्या है आपका? ये तद्भव शब्द है। अब यहां पर परिभाषा मैं बता देता हूं, तद्भव मतलब क्या होता है? वैसे शब्द जो स्रोत भाषा शब्दों से विकसित हुए हों, ठीक है, यानी स्रोत भाषा शब्दों से विकसित हुए हों और एक तरह से परिवर्तित होके आए हों, वो आपके होते हैं। जैसे संस्कृत से आगे चल के पाली बनता है, फिर प्राकृत बनता है, फिर अपभ्रंश बनता है, फिर उसके बाद हिंदी बनता है। तो ऐसे शब्द जो स्वरूप में परिवर्तित हो गए हों वही होते हैं आपके तद्भव वाले शब्द। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द को चुनिए। चार ऑप्शन है, आपको तत्सम शब्द को चुनना है। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर दूसरा, गोधूम। गोधूम क्या है आपका? ये तत्सम शब्द है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। ये कैसे शब्द हो गए? ये आपके तत्सम शब्द हो गए। चलिए अगला क्वेश्चन, नीचे दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द को चुनिए। यहां पर भी चार ऑप्शन आपके सामने और आपको यहां पर तद्भव शब्द को चुनना है। इसमें ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, सीधा चुनिए, ठीक है। जो ट्रिक मैंने बताया उसी तरीके से समझिए तो आप उत्तर बता देंगे। इसका उत्तर है इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं जो है आपका ये सही उत्तर हो जाएगा। देखिए संयम, जन्म और लवण, ये क्या होते हैं? ये तीनों के तीनों तत्सम शब्द होते हैं, ठीक है। अब यहां पर ध्यान से देखिएगा, जहां पर थोड़ी सी एक बिंदी दिख जाती है ना, वो आपके कैसे शब्द हो जाते हैं? वो आपके तत्सम शब्द हो जाते हैं। आधा न लगता है वो भी हो जाते हैं। और ये तो आपको पता ही है, थोड़ा सा हार्ड आपको लग रहा होगा, ठीक है।
ये कैसे हो गए? आपके तत्सम शब्द हो गए। तो ये आपको ध्यान में रखना। कुछ नियम भी है, जैसे आधा ना लगना, ठीक है, बिंदी लगना, चांद बिंदी लगना, ठीक है, इस तरीके से जो स होता है, तो उनके लिए फार्मूला है, वो मैं क्लासेस में बताया हूँ, उस क्लासेस को आप देख लीजिएगा, youtube channel पर पड़ा हुआ है प्लेलिस्ट में, तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि इनमें कौन सा तत्सम शब्द है। इसका उत्तर है अपशब्द। अपशब्द जो है यहाँ पर सही उत्तर है, ठीक है, तो ये आपका तत्सम शब्द हो जाएगा, बाकी जितने भी हैं वो आपके अन्य शब्द हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर आप आपके सामने शुद्ध वाक्य को चुनने के लिए आएगा, ठीक है, आपको सही वाक्य को चुनना है, कौन सा वाक्य जो है वो सही है। पहला क्वेश्चन जो है इक्कीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा वाक्य सर्वशुद्ध है, यानी कि सभी तरीके से शुद्ध है। अब यहां पर आपको कुछ ध्यान नहीं रखना है, बस ये देखना है वर्तनी जो है सही हो, मात्रा जो है सही से लगा हो, आगे पीछे वर्ड ना हो, बस इतना आपको पहचानना है, ठीक है। एक वचन के साथ बहुवचन ना हो, एक वचन के साथ एक वचन हो, इस तरीके से आपको पहचानना है। तो पढ़िए, इसमें चार ऑप्शन है, इसमें कौन सा है सही, क्योंकि मैं एक एक ऑप्शन पढ़ूंगा तो आपके लिए ज़्यादा टफ हो जाएगा, इसलिए आप डायरेक्ट पढ़िए और उत्तर बताइए। क्वेश्चंस बहुत ही ईजी हैं, टफ क्वेश्चंस नहीं है, ठीक है। चलिए यहां पर उत्तर की बात करूं तो उत्तर हो जाएगा तीसरा, वह मेरे बाद पैदा हुआ था। वह मेरे बाद पैदा हुआ था, ये जो ऑप्शन है आपका तीसरा वाला, ये सर्वशुद्ध है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहां क्या लिखा है, वो मेरे पीछे पैदा हुआ, तो पीछे नहीं होता, हमेशा बाद आता है, ठीक है। पश्चात भी नहीं होता, ठीक है, ये बाद ही शब्द होगा। मैं उसके आगे पैदा हुआ, ये बताने से अच्छा है कि आप सीधा सीधा सही शब्द जो होगा वो यही होगा सेंटेंस कि वह मेरे बाद पैदा हुआ। आप ये नहीं कह सकते मैं उसके पहले पैदा हुआ, आप, आप जनरली बोल सकते हो, लेकिन वो सर्वशुद्ध शब्द या वा, वाक्य नहीं होता, शब्द तो नहीं कह सकते, वाक्य नहीं होता, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा वाक्य सर्वशुद्ध है? यहां पर भी आपके सामने है, आपको बताना है कि सही तरीके से कौन सा वाक्य है। इसका उत्तर हो जाएगा तीसरा, वे स्वभाव से बड़े अध्ययनशील थे। बाकी जितने भी लिखे हुए हैं सब गलत लिखे हुए हैं, क्योंकि तरीका यही है कि अगर आप गैप करके लिख रहे हो तो पहले तो आपको कामा लगाना चाहिए, नहीं लगा हुआ है, और अगर सीधा सीधा लिखना है तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पर देखिए, वे बड़े अध्ययनशील थे स्वभाव से, तो ये भी करेक्ट नहीं है क्योंकि कामा वामा का कहीं इस्तेमाल नहीं हुआ है। सब चीज़ देखना है, ठीक है, पंक्चुएशन, वर्तनी, ठीक है, ग्रामर, सब कुछ देखना है कि ऐसा ना हो कि एक वचन के साथ पता चले बहुवचन जोड़ दिया हो, तो ये सब कुछ देखना है, इसलिए तीसरा वाला करेक्ट हो जाएगा, बाकी सारे के सारे क्या हैं, गलत हैं। अगला क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा आपको सेंटेंस बड़ा दिख जाएगा वाक्य, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और कई सारे एग्जाम में पूछे भी गए हैं। चलिए क्वेश्चन है, यहाँ पर भी आपको सर्वशुद्ध वाक्य का चयन करना है। तेईसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, आराम से टाइम लीजिए, इसलिए मैं समय दे रहा हूँ, आप आराम से समय लीजिए क्योंकि एक से दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन आपके लिए टफ आएगा, इस तरीके से टफ आएगा, टफ तो नहीं कह सकते लेकिन ये समय लेगा। उसके बाद जो है बाकी सारे क्वेश्चन थोड़े छोटे छोटे लाइन में हैं। इसका उत्तर हो जाएगा चौथा। चौथा क्या है? प्रयोगवाद की कविता में समाज की अपेक्षा व्यक्ति को और कथ्य की अपेक्षा शिल्प को अधिक महत्व दिया जाता है। ये जो लिखा हुआ है ये सही है, ठीक है, ये क्या है, करेक्ट है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बाकी जितना भी लिखा हुआ है वो असत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सर्वशुद्ध है? ये आपके लिए एक तरह से होमवर्क के रूप में ये तीन क्वेश्चन था, क्योंकि प्रैक्टिस करिए आराम से, पूरा कथन आपको पढ़ना पड़ेगा, तो आराम से उत्तर बताइए। इसका उत्तर है तीसरा। तीसरा क्या है? मनुष्य को नष्ट किया जा सकता है परंतु पराजित नहीं, ठीक है, मनुष्य को क्या किया जा सकता है? नष्ट किया जा सकता है लेकिन पराजित नहीं। ये जो सेंटेंस लिखा हुआ है ये सही है, बाकी जितने भी सेंटेंस हैं वो सही नहीं है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती आपको दिख जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सर्वशुद्ध है? यहां पर आपको पहचानना है कौन सा वाक्य सर्वशुद्ध है। चार वाक्य यहां पर भी दिए गए हैं। यहां पर सिर्फ वर्तनी वाला खेल है, अगर आप वर्तनी पहचान लिए और थोड़ा सा अरेंजमेंट कर लिए कि सही वर्ड जो है किसके बाद कौन सा आएगा तो हो जाएगा काम। इसका उत्तर है पहला, वह बिल्कुल यह कार्य नहीं जानता। ये जो कथन है ये आपका सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहां पर सीधा एक वर्ड में आपको वर्तनी पहचानना है, शुद्ध वर्तनी। तो पहला क्वेश्चन यहां पर शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है बताइए, कमेंट करके जल्दी से बताइए। और जो लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। इसका उत्तर है तकनीकी। तीसरा वाला जो है ये सही है, बाकी जितने भी हैं उसमें वर्तनी गलत है। वर्तनी का मतलब मात्रा हो गया, ठीक है, जो शब्द लिखा हुआ है ऐसा नहीं कि आधा के जगह पे पूरा लिखा हो, पूरा के जगह पे आधा शब्द लिखा हो, ये सब जो है आपके वर्तनी में आ जाते हैं। नेक्स्ट, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? ठीक है, अब आपको यहां पर पहचानना है सुशील जो लिखा हुआ है इसमें सही वर्तनी वाला सुशील कौन सा है। इसका उत्तर है चौथा, सुशील। ये जो लिखा हुआ है ये सही लिखा हुआ है, ठीक है, बाकी जितने भी हैं वो गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर भी आपको पहचानना है अट्ठाईसवां क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी वाला ही शब्द पहचानना है। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन जो है ना आपके एग्जाम में लगातार हो नहीं सकता कि पांच क्वेश्चन दे दे, लेकिन दो तीन क्वेश्चन या एक दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। वो लगभग लगभग हर चैप्टर को टच कर देते हैं एग्जाम में, उनका टारगेट यही होता है, और कुछ चैप्टर से दो दो क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में, यही तरीका होता है एग्जाम में पूछने का, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, इसलिए मैं आपको तीन तीन चार चार क्वेश्चन पाँच पाँच क्वेश्चन करा दे रहा हूँ ताकि प्रैक्टिस हो जाए। ये प्रैक्टिस है एक आपके लिए, ठीक है।
इसका उत्तर है समिति जो है आपका चौथा वाला सही है, ठीक है, ये शुद्ध वर्तनी वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर भी आपको शुद्ध वर्तनी पहचानना है और क्लासेस को शेयर किया करिए, ठीक है, अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर किया करिए ताकि इस लॉकडाउन में सभी लोग पढ़ाई कर पाएं, ठीक है। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, अनुसरण। ये अनुसरण सही है, अनुसरण नहीं होता, अनुसरण ये वाला भी जो है अनुसरण लिखा हुआ गलत है, और ये अनुसहर सहरण ये भी गलत है, तो अनुसरण ये वाला करेक्ट है, ठीक है। किस तरीके से लिखा जाएगा? अनुसरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द पहचानना है। तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है, आपको पहचानना है, जल्दी से बताइए कौन सा यहां पर शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। इसका उत्तर है चौथा, उन्नति, ठीक है, उन्नति जो है ये सही है। देखिए जब यहां पर ती की मात्रा होती है इसको जल्दी पढ़ा जाता है, ठीक है, ये छोटी की मात्रा है उन्नति, और यहां पर देखिए क्या लिखा, उन्नति, उन्नति, ठीक है, यहां पर भी उन्नति, तो ये जो मात्रा बड़ी वाली है इसको आप थोड़ा सा धीरे पढ़ेंगे, तो ये गलत है। उन्नति हमेशा पढ़ते हैं, उन्नति, तो ती की मात्रा भी सही यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए तो ये तीस क्वेश्चन मैंने करा दिया प्रैक्टिस के लिए। अगला पार्ट जो है आपको अगले दिन मिलेगा, ठीक है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको क्लासेस का लिंक वगैरह प्रोवाइड कर दिया जाता है। आप Sarkari Exam Wala को फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। करंट अफेयर से रिलेटेड और एग्जाम से रिलेटेड काफ़ी सूचनाएं यहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और वीडियो को जितना हो सके अपने सभी साथियों के साथ, सभी दोस्तों के साथ शेयर किया करिए ताकि सभी लोग इस क्लासेस में आ सकें, पढ़ाई कर सकें, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक भी किया करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बताया करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।